नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैंने अभी अभी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे 1000 Babies नाम का एक नया मलयालम शो hindi में देख कर कंप्लीट किया है। टोटल सात एपिसोड हैं। पहले से लेकर छठे एपिसोड की लेंथ 40 मिनट है, फाइनल एपिसोड 55 मिनट का है, लगभग पाँच घंटे के आसपास का ये शो है। एंड मैं कह सकता हूँ कि शो का जो कॉन्सेप्ट है, जो कहानी है, जो प्लॉट है, वो अच्छा है। जब चीज़ें रिवील हो जाती हैं, हालांकि रिवील होने में बहुत वक्त लगता है और वो उस रिवील होते होते इतना बोर कर देगा आपको कि हो सकता है कि आप इस शो को बीच में ही छोड़ दो। लेकिन जब वो चीज़ें रिवील होती है, फिर जो कॉन्सेप्ट है, जो कहानी है, जो चीज़ें हैं, वो कहीं ना कहीं इन द एंड मुझे लगा कि कुछ अच्छा सा था, नया सा था। लेकिन यहाँ पर पता है प्रॉब्लम क्या है, इस शो का जो एग्जीक्यूशन है वो अच्छा कह सकते हैं, लेकिन जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत ज़्यादा मुझे ख़राब लगा है। शो का जो फर्स्ट एपिसोड है, यूँ मान के चलिए कि 40 मिनट की लेंथ थी, इतना ज़्यादा बोरिंग था, इतना ठंडा, स्लो, सुस्त और कमज़ोर था कि मैं क्या ही कहूँ। फर्स्ट एपिसोड ख़त्म होते होते लगभग 10 मिनट का जब बचा होगा, जब वो जो आ, सारा नीना गुप्ता का जो किरदार है वो अपने बेटे बिबिन को जो वो सच्चाई बताती है, जो हमको सुनाई नहीं पड़ती है, वो बोलती है, बैकग्राउंड म्यूजिक हमको सुनाई पड़ता है। फिर वो सच्चाई सुनने के बाद वो आ, गुस्से में आकर के उसको धक्का देता है, अजीबो गरीब हरकतें करता है। वो सारा हॉस्पिटल में पहुंचने के बाद एक पुलिस वाले को एक लेटर देती है, दूसरा लेटर देती है एक मजिस्ट्रेट के लिए, एंड उस लेटर को पढ़ने के बाद पुलिस वाले के और उस मजिस्ट्रेट के होश उड़ जाते हैं। तो लगा कि भाई चलो अब कुछ अच्छा यहाँ पर हो रहा है, आगे चलकर आगे देखकर मज़ा आएगा। सेकंड एपिसोड शुरू होता है बारह साल बाद के वक्त में। फर्स्ट एपिसोड 2010 में सेट था, सेकंड एपिसोड शुरू होता है 2022 में, जहाँ पर चीज़ें यूँ होती हैं कि एक फिल्म एक्ट्रेस है जिसकी मौत हो गई है, जिस जिसके बारे में हमको कुछ भी पता नहीं चला, धीरे धीरे जानने को मिलता है, लेकिन उसकी मौत हो गई है। फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन एंड वगैरह वगैरह। तो जो एक कनेक्शन बना था फर्स्ट एपिसोड खत्म होते होते कि चलो अब मज़ा आएगा, सेकंड एपिसोड फिर से उतना ही ज़्यादा बोर, मैं पूरी तरीके से डिस्कनेक्ट हो गया था, पूरी तरीके से बिखर गया था ये शो मेरे लिए। एंड then ऐसे ही तीसरा एपिसोड भी निकल जाता है। तीसरा एपिसोड खत्म होते होते जब फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए परमिशन दी जाती है उस पुलिस वाले को, तो उसके सामने सच्चाई रखी जाती है कि उस लेटर में था क्या, उस जो सारा है उसका जो कन्फेशन था वो क्या था। जब वो चीज़ें रिवील हुई तो वो मुझे कुछ अच्छा सा लगा, वहाँ मुझे फील हुआ कि ये कुछ अच्छा और कुछ नया सा है कॉन्सेप्ट के नाम पर, कहानी के नाम पर। लेकिन फिर उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे जो जो थी वो ठीक ठाक सी मुझे लगी हैं। प्रॉब्लम पता है क्या है, इस शो की जो पेसिंग है, जो राइटिंग है, वो अच्छी नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा स्लो है, ठंडा सा है, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई मोटिवेशन नहीं मिलती इस शो को आगे देखते रहने की। पाँचवीं एपिसोड तक मैं ये सोच रहा था कि मैं इस शो को छोड़ देना चाहता हूँ एंड ना ही मुझे कोई रिव्यू देना है, ना ही कुछ करना है, बस मैं भूल जाना चाहता हूँ कि 1000 Babies नाम का मैंने शो देखा है। भाई इंगेज करके नहीं रख पाते डायरेक्टर साहब आपको यहाँ पर पूरी तरीके से। चलो पूरी तरीके से छोड़ो, कम से कम कुछ ऐसा तो हो कि इंटरेस्टिंग लगे, देखने में मज़ा आए।
ऐसे करके आप यूं मान के चलिए कि प्लॉट पर अगर मैं थोड़ा बहुत बताऊं आगे जाने से पहले कि किलिंग्स होती हैं कुछ यहाँ पर, एंड एक ही बंदा है जो किलिंग कर रहा है, एंड किलिंग करने के पीछे का रीज़न क्या है वो रीज़न पता चलते चलते छठा एपिसोड अपने अंत में पहुंच जाता है। मतलब सात एपिसोड है, छठे एपिसोड के एंड में पता चलता है कि किलिंग हो क्यों रही है यहाँ पर इस शो में। जब पता चला ना कि किलिंग क्यों हो रही है, और वो जो तीसरे एपिसोड में जो उसका जो वो कन्फेशन था, जब वो चीज़ें रिवील हुई, तो छठे एपिसोड के बाद में जब वो किलिंग का रीज़न मालूम पड़ा एंड then वो कुछ अच्छा सा था, वहाँ से मैं इन्वेस्ट हो गया था, इसने मुझे इंगेज कर लिया था। एंड जो फाइनल एपिसोड है इस शो का सातवां एपिसोड, वो मुझे अच्छा लगा है पूरी तरीके से, वो हर तरीके से मुझे फाइनल एपिसोड अच्छा लगा है। एंड इस शो को सीजन टू के लिए भी अधूरा छोड़ा गया है फाइनल एपिसोड में। एंड में स्क्रीन पर लिख कर आता है the end is never the end. And उसके बाद यहाँ पर यार मतलब ये ये समझ लीजिए आपकी मेरे पास बताने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है इस शो के बारे में। अगर थोड़ा सा भी मैंने बता दिया, ये जो 1000 Babies ये जो टाइटल है ये क्यों है, अगर मैंने वो भी बता दिया तो सब कुछ स्पॉइल हो जाएगा आप लोगों के लिए। एंड आप यूँ समझ लीजिए कि अगर आपने तीन एपिसोड देख लिए तब तो हो सकता है कि आप इस शो को देख लें, वरना अगर आपने बोर होकर के बीच में छोड़ दिया तो वेस्ट ऑफ टाइम होगा ये। अब फिर भी यार कुछ उतना अच्छा नहीं है जितना अच्छा ये शो हो सकता था। काफ़ी दम थी इसमें, पोटेंशियल अच्छा खासा था, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि वो इस शो को हमारे सामने उतने अच्छे से प्रेजेंट एग्जीक्यूट करने में नाकाम रही हैं जो कि हो सकता था। आ, मैं कह सकता हूँ कि ये शो काफ़ी अच्छा हो सकता था अगर इसको अच्छे से प्रेजेंट किया जाता। राइटिंग भी अच्छी नहीं है, पेसिंग भी अच्छी नहीं है, स्क्रीन प्ले भी उतना तगड़ा नहीं है। बीच के जो एपिसोड थे, तीसरे एपिसोड में जब पता चला कि वो जो क्या हुआ था, 1000 Babies जो कन्फेशन था वो क्या था, एंड उसके बाद छठी एपिसोड में जो रीज़न पता चला किलिंग का, उसके बीच में जो दरमियान का जो वक्त था वहाँ पर ही मैं बाउंसर जा रहा था, चीज़ें जो थी वो बाउंसर जा रही थी, क्योंकि पहले तो मोटिवेशन नहीं मिलती, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई इंटेंसिटी नहीं है, कोई फील नहीं है, कोई इमोशन नहीं है, तो जो चीज़ें थी, जो कॉन्वर्जेशन थी किरदारों के बीच में, वो बाउंसर जा रही थी मेरे ऊपर से, और मुझे इंटरेस्ट था भी नहीं कि मैं पीछे करके दोबारा से सुनूँ, जो चल रहा है चलने दो, मुझे कुछ खास मतलब है नहीं। लेकिन फिर फाइनल एपिसोड जो था वो अच्छा था। एंड यहाँ पर थर्ड एपिसोड में जो कन्फेशन वाला सीन था वहाँ पर चाइल्ड बर्थ के सीन्स दिखाई पड़ते हैं, तो आप लोग ख्याल रखें उनका। बाकी न्यूडिटी किसिंग, एक किसिंग सीन है, न्यूडिटी तो यहाँ पर नहीं है, ड्रग्स वगैरह है, फिर भी 18 प्लस की कैटेगरी में ही ये शो आता है, एडल्ट की कैटेगरी में ही ये शो आता है। उसके अलावा मेरे पास कहने के लिए कुछ भी खास नहीं है। मुझे ओवरऑल ये शो एक एवरेज शो लगा है, क्योंकि एग्जीक्यूशन अच्छा नहीं है, कहानी जो थी जैसा कि मैंने कहा है अच्छी थी, कुछ अच्छा यहाँ पर हमको देखने को मिल सकता था, कुछ बहुत इंटेंस एक्साइटिंग मज़ेदार हो सकता था, जबकि नहीं हो पाता है। फिर भी in the end I will go with the Three star out five इस शो के लिए दस में से अगर आप लोग पूछे मैं जाऊँगा सिक्स स्टार्स के साथ। बाकी जो परफॉर्मेंसेज हैं वो अच्छी कह सकते हैं। एंड ये है, और हाँ जो ख़त्म होते होते भी पूरी तरीके से सेटिस्फाई करके नहीं जा पाया है। एक किरदार की मौत हुई है, लेकिन जो और दूसरे किरदार थे, जो वो जो स्कूटी वाला जो बंदा था, जो रेड टी शर्ट पहनता था, हेलमेट लगाया हुआ था उसने, जो एंड में दिखाई भी पड़ता है, एक बंदा और था जो संजीव के साथ था, वो दाढ़ी मूछ वाला, जिसने उसको आइडिया दिया था कैसी चीज़ों को एग्जीक्यूट करना है, वो कौन था। तो मतलब बहुत सारे सवाल यहाँ पर अधूरे छोड़ दिए जाते हैं, इसीलिए लिख कर आता है the end is never the end. So ये है, आप लोगों ने शो देखा है, देख रहे हैं अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी या लाइक चैनल सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को and. This is NiteshAnand signing off, thank you.